दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि नवरात्रि के दिन अपने आप में ही बहुत ही ज़्यादा खास, सिद्ध और दुर्लभ होते हैं। नवरात्रि पर ही साधनाएं की जाती हैं, प्रयोग किए जाते हैं जो कभी भी खाली नहीं जाते हैं। बहुत सारे लोग इन्हीं दिनों के इंतजार में रहते हैं क्योंकि नवरात्रि में ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें की जाती हैं जिनसे गरीबी बिल्कुल समाप्त हो जाती है, व्यक्ति के करोड़पति बनने के योग खुल जाते हैं और पूरी तरह से कंगाली जीवन से बिल्कुल समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो खास करके नवरात्रि पर की जाती हैं, जो माता रानी को चढ़ाई जाती हैं और इन चीज़ों को चढ़ाने से ही, केवल इन आसान से उपाय को कर लेने से ही किस्मत पूरी तरह से बदल जाती है, कंगाली दूर हो जाती है और करोड़पति योग बन जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहला उपाय है शनि ग्रह के लिए। अगर आप अपने जीवन में शनि ग्रह के दुष्प्रभाव से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि जैसा कि हमने अपने पिछले काफ़ी वीडियोस में भी बताया है कि शनि ही वो ग्रह है जो अचानक से ही धन प्राप्ति कराता है और अचानक से ही अर्श से फर्श पर भी ले आता है। जिस व्यक्ति पर शनि की दया दृष्टि हो जाए फिर तो उसका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ पाता है, क्योंकि जिस भी व्यक्ति पर शनि की दया दृष्टि होती है और उसके खिलाफ अगर कोई कुछ सोचते भी हैं, उसे नुकसान पहुंचाने के बारे में सोचते हैं, तो वो खुद ही सभी लोग अपने माया जाल में ऐसे फंस जाते हैं, उनकी मन की शांति भंग हो जाती है और पूरा दिन ही दिमाग में, मन में दर्द सा होने लग जाता है। वहीं दूसरी ओर अगर किसी व्यक्ति पर शनि की क्रूर दृष्टि पड़ जाए तो ऐसे व्यक्ति को फिर बहुत ही ज़्यादा मेहनत का सामना करना पड़ता है, स्ट्रगल का सामना करना पड़ता है और फिर जीवन में कुछ भी नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, अगर आपके जीवन में शनि के दुष्प्रभाव हैं तो शनि की कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए नवरात्रि के दिन सबसे ज़्यादा खास और उत्तम माने जाते हैं। आपको केवल इतना करना है कि नवरात्रि के कोई भी दिन से आप इस प्रयोग को शुरू कर सकते हैं और लगातार ग्यारह दिन तक ही आपको इस प्रयोग को करना है। अगर आप नवरात्रि के आखिरी दिन पर भी इस उपाय को शुरू करते हैं तो ग्यारह दिन तक ही लगातार करना है। आपको इसमें इतना करना है कि कटोरी में सरसों का तेल डालकर चार लौंग के फूल आपको डाल देने हैं और उसी कटोरी में अपने आप को देखते हुए, अपना चेहरा देखते हुए इस मंत्र का उच्चारण करना है, जो कि इस प्रकार है: ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे। बस बड़ा ही आसान सा यह मंत्र है। एक बार फिर से आप इस मंत्र को सुन लें, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे। यह देवी माता का सबसे शक्तिशाली मंत्र कहलाता है और जो कोई भी व्यक्ति इस मंत्र का अनुष्ठान करता है, साधना करता है, जाप करता है और पुरुष चरण को पार कर लेता है, उसके पास अद्भुत शक्तियां तो हो ही जाती हैं, बल्कि उसके व्यक्तित्व में एक ऐसा आकर्षण हो जाता है कि जहां से भी वह गुजरता है हर जगह मान और सम्मान का पात्र बनता है। यह इतना शक्तिशाली मंत्र है जो सभी नौ ग्रहों को बिल्कुल सीधा कर सकता है। और अगर आपके जीवन में नौ ग्रहों से या किसी भी ग्रह से परेशानी चल रही है तब भी आप केवल इस मंत्र के जाप से ही उन ग्रहों के दोष से छुटकारा पा सकते हैं। इसी मंत्र के और भी ज़्यादा खास दुर्लभ साधना के बारे में हम आने वाले वीडियोस में आपको जरूर ही बताएंगे। लेकिन शनि के दुष्प्रभाव को दूर करने के लिए आपको उस सरसों के तेल में अपने चेहरे को देखते हुए एक माला इस मंत्र का जाप कर लेना है। अगर आपके पास माला नहीं है तो कोई भी आवश्यकता नहीं है, आपको केवल उंगलियों से 108 बार काउंट कर लेना है, अपने चेहरे को देखते हुए बोलना है। और नवरात्रि के किसी भी दिन से शुरू करके इस तेल को फिर आपको शिवलिंग पर जाकर चढ़ा देना है। केवल इतना करने मात्र से ही शनिदेव की खास और विशेष कृपाएं प्राप्त होती हैं, भगवान शिव की विशेष कृपाएं प्राप्त होती हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि शनिदेव खुद भी भगवान शिव के, माता दुर्गा के परम भक्त हैं और केवल उन्हीं की भक्ति में हमेशा लीन रहते हैं। उन्हीं के कारण उन्हें न्याय का देवता बनाया गया है। तो केवल इतने आसान सी चीज़ों को करने से ही ग्रहों की संपूर्ण कृपा दृष्टि प्राप्त हो जाती है। अब इसी तरह से दूसरा उपाय है कि नवरात्रि में अगर आप देवी माता को श्रृंगार का सामान भेंट चढ़ाते हैं तो इससे परिवार में चल रहे सभी पारिवारिक कलेश, सांसारिक दुख बिल्कुल समाप्त हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों की ये समस्या रहती है कि उनके परिवार में ग्रह कलेश इतना ज़्यादा अधिक होता है कि एक दूसरे की शक्ल भी देखना पसंद नहीं करते हैं, रहना तो बहुत दूर की बात है, और हमेशा बस यही सोचते रहते हैं कि कैसे इस व्यक्ति से छुटकारा पाया जाए। अगर परिवार में इस तरह की नफरत भर गई है तो आपको अपने हाथों से नवरात्रि में देवी दुर्गा को मंदिर में जाके 16 श्रृंगार का सामान भेंट चढ़ा देना है। और इस बात का ध्यान रखें कि 16 श्रृंगार के सामान के साथ आपको एक गुलाब का इत्र और एक चंदन का इत्र भी जरूर चढ़ाना है। इन दोनों को चढ़ाते समय आप पुजारी जी को केवल इतना कह दें कि इन दोनों में से कोई भी एक इत्र को चुनकर वह आपको दे दें। बस इसी तरह से जो भी आपको गुलाब का इत्र या चंदन का इत्र प्राप्त होता है तो आप उसे अपने घर ले आएं और रोजाना अपने पूजा पाठ में इस्तेमाल करें। रोज पूजा में आपको देवी माता के चरणों में इसी इत्र को लगाना है और उसके बाद यह इत्र थोड़ा सा अपने माथे पर भी लगा लेना है। ऐसा करने से सम्मोहन शक्ति प्राप्त होती है और यह चीज़ें खास नवरात्रि पर ही की जाती हैं। तो ज़रूर दोस्तों इन सभी चीज़ों का लाभ उठाएं। आने वाले वीडियोस में आपको दुर्लभ साधनाएं और प्रयोग प्राप्त होंगे नवरात्रि के लिए ही। तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माँ दुर्गा जय Mahakali लिखना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें जिससे सभी लोगों को लाभ मिल सके और माता दुर्गा की और Mahakali की विशेष कृपा प्राप्त की जा सके। इसी तरह की खास ज्ञानवर्धक जानकारी हमेशा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले सभी ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर और सबसे पहले मिलते रहें। धन्यवाद।